तो आपने देखा कि किस प्रकार सरकन दंड चित्र का निर्माण किया जाता है। अभी तक हम जिन दंड चित्रों के बारे में जान रहे थे, वे सारे दंड चित्र एक विमा दंड चित्र पर आधारित थे। अब हम चित्रों का दूसरा प्रकार यानी कि द्विविमा दंड चित्र के बारे में जानेंगे। द्विविमा दंड चित्र जो होता है उसके अंतर्गत हम जिन चित्रों का निर्माण करते हैं उसमें और एक विमा दंड चित्र में एक माइनर डिफरेंस अगर हम देखें तो बस इतना ही होता है कि एक विमा दंड चित्र में जहां हम दंडों में समान दूरी या उनकी मोटाई या लंबाई या चौड़ाई में समानता को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं, वहीं द्विविमा दंड चित्र में इनकी लंबाई या चौड़ाई पर बहुत ज़्यादा ध्यान देने की आवश्यकता नहीं होती है। अब अगर इनके बारे में हम देखें तो तीन तरीके से ये बनाए जाते हैं, तीन प्रकार होते हैं इनके, वर्ग चित्र, वृत्त चित्र और आयत चित्र। वर्ग चित्र की हम अगर बात करें तो वर्ग चित्र कब बनाए जाते हैं? उस कंडीशन में जबकि दो जो आंकड़े हैं वो ऐसे, उनकी मात्राएं इस तरह है कि उनमें अंतर बहुत अधिक है और तुलना करना बहुत मुश्किल है और इतने बड़े वो आंकड़े हैं कि अगर उनको हम दंड चित्र के द्वारा, साधारण एक विमा दंड चित्र के द्वारा प्रदर्शित करें तो शायद हम उसको एक पेज में उसको प्रदर्शित हम नहीं कर पाएंगे, आंकड़ों को हम नहीं लिख पाएंगे या उनका ग्राफ नहीं बना पाएंगे। तो वहां पर हम वर्ग चित्र का प्रदर्श का प्रयोग हम करते हैं और ऐसी दशा में वो जो संख्याएं होती हैं उनका हम एक तो वर्गमूल निकाल लेते हैं और उसके आधार पर फिर हम उसके वर्ग बनाकर उसका ग्राफिकल प्रेजेंटेशन करते हैं। तो कैसी होती है ये संपूर्ण प्रक्रिया, आइए एक उदाहरण के द्वारा इसको और अधिक अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
वर्ग चित्र यहाँ पर आप देख रहे हैं कि एक टेबल दिया गया है जिसमें विभिन्न परिवार की आय दी गई है। इस आय को जैसा कि हमने यहाँ पर देखा कि वर्गमूल पहले हमको निकाल लेना होगा इनको छोटा करने के लिए और उसके आधार पर फिर हम वर्ग चित्र का निर्माण करेंगे। तो सबसे पहले तो हम टेबल को वर्गमूल के आधार पर परिवर्तित कर लेंगे। यहाँ पर हम चार कॉलम का एक टेबल बनाएंगे जिसमें सबसे पहले हम परिवार का जो नाम है, जो संकेत उनके नाम के दिए गए हैं, जैसे क, ख, ग, घ, अंगा, इसे अंकित कर लेंगे। आय हम सेकंड कॉलम में लिखेंगे। क परिवार की आय छत्तीस सौ रुपए है, ख की आय पच्चीस सौ रुपए है, ग परिवार की आय सोलह सौ रुपए है, घ परिवार की आय नौ सौ रुपए है और अंगा परिवार की आय चार सौ रुपए है।
अब अगर हम 3600 का वर्गमूल निकालते हैं तो ये 60 हमको मिलेगा। 2500 का अगर हम वर्गमूल निकालते हैं तो 50 मिलेगा। 1600 का वर्गमूल अगर हम निकालें तो 40 मिलेगा। 900 का वर्गमूल अगर हम निकालें तो 30 मिलेगा और 400 का जब हम वर्गमूल निकालते हैं तो 20 हमको प्राप्त हो गया। तो ये हमारा तीसरा कॉलम वर्गमूल का बन गया। अब अगर हम वर्ग की भुजा की बात करें तो हम यहाँ पर देखते हैं, अब हम सबसे पहले वर्ग की भुजा निकालने के लिए, क्योंकि हमने कुल क्षेत्र को 100 माना है और परिवारों की संख्या यहाँ पर पाँच है तो 100 को हम पाँच से भाग देंगे तो देखेंगे कि 20 जो है ये प्रति वर्ग सेंटीमीटर के लिए हमको मिल रहा है। तो वर्ग की भुजा निकालने के लिए हमने वर्गमूल में जिन संख्याओं को प्राप्त किया है उन सबको 20 से हम भाग देते जाएँगे और वर्ग की भुजा को हम निकालते जाएँगे। यानी कि 60 को जब हम 20 से भाग देंगे तो आप ये देख रहे हैं यहाँ पर तीन मिल रहा है। 50 को जब हम 20 से भाग देंगे तो 2.5, 40 को जब हम 20 से भाग देंगे तो 2, 30 को जब हम 20 से भाग देंगे तो 1.5 और 20 को जब हम 20 से भाग देंगे तो 1। इस प्रकार हमने वर्ग की भुजा यहाँ पर ज्ञात कर ली। अब अब हम जो ग्राफ बनाएँगे वो ये नए बनाए गए सारणी के आधार पर ही बनाएँगे। इसका ग्राफ बहुत सिंपल बनेगा। एक आधार रेखा पर हम विभिन्न परिवारों को अंकित कर लेंगे, जैसे क, ख, ग, घ और अंगा। और इन परिवारों की जो मासिक आय है उसके आधार पर हम एक पैमाना को मान लेंगे। जैसे हमने यहाँ पे एक सेंटीमीटर बराबर चार सौ रुपये माना है, तो इस पैमाने के आधार पर हम जैसे हम देख रहे हैं यहाँ पे कि क परिवार की जो आय है वो छत्तीस सौ है, तो छत्तीस सौ तक हम इस ग्राफ को ले जाएँगे। ख परिवार की जो आय है वो पच्चीस सौ है, ग परिवार की जो आय है वो सोलह सौ है, घ परिवार की जो आय है वो नौ सौ है और अंगा परिवार की जो आय है वो चार सौ रुपए है। इस प्रकार हम इसको यहाँ पर दर्शा सकते हैं।
तो आपने देखा कि किस प्रकार वर्ग चित्रों को बनाया जाता है। अब द्विविमा चित्र के अंतर्गत ही हम इसके दूसरे प्रकार यानी कि वृत्त चित्र को देखेंगे। वृत्त चित्र भी अपने आप में दो भागों में बटे होते हैं। एक तो साधारण वृत्त चित्र होता है और दूसरा अंतर्विभक्त वृत्त चित्र होता है। साधारण वृत्त चित्र जो होता है उसके बारे में अगर हम देखें तो ये वही वृत्त चित्र है जिसको हम वर्गों, जो हमने पहले वर्ग बनाए हैं उन वर्गों के आधार पर ही जब हम इस वृत्त चित्र का निर्माण करते हैं तो वो साधारण वृत्त चित्र होता है। आ, दूसरी इसके बारे में एक महत्वपूर्ण बिंदु ये जान लेना जरूरी है कि ये जो वर्ग चित्र के आधार पर बनाए जाते हैं तो इन वृत्त चित्रों का जो क्षेत्रफल होता है तो उस क्षेत्रफल या उसकी त्रिज्या को या उसको हम अर्धव्यास को उन्हीं वर्गों के क्षेत्रफल के आधार पर हम निकालते हैं। तो क्या होती है इसकी संपूर्ण प्रक्रिया, कैसे बनाए जाते हैं साधारण वृत्त चित्र और किस प्रकार से बनाए जाते हैं अंतर विभक्त वृत्त चित्र, आइए एक उदाहरण के द्वारा इसे और अच्छे से समझने का प्रयास करें।
वृत्त चित्रों के अंतर्गत जब हम साधारण वृत्त चित्र की बात करते हैं तो कुछ इस प्रकार के आंकड़े हमारे पास आते हैं, जिन्हें हम सारणी के आधार पर इनमें हम थोड़ा परिवर्तन कर लेते हैं। जैसे हमारे पास यहाँ पर जो सारणी है, इसमें विभिन्न देश दिए गए हैं और वहाँ की प्रति व्यक्ति आय दी गई है, जैसे अमेरिका की उनचास सौ, रूस की छत्तीस सौ, इंग्लैंड की पच्चीस सौ, जापान की सोलह सौ और भारत की चार सौ। इस टेबल को पहले हम दूसरे फॉर्म में चेंज करेंगे क्योंकि यहाँ पर साधारण वृत्त चित्र के लिए हमको वर्गमूल की जरूरत पड़ेगी। तो चार कॉलम वाला एक टेबल हम बना लेंगे, जिसमें सबसे पहले हम देश का नाम अंकित करेंगे, उसके बाद आय अंकित की जाएगी, जैसा कि टेबल में दिया है उसी आधार पर हम यहाँ पर सभी देशों की प्रति व्यक्ति आय अंकित कर लेंगे। तीसरे कॉलम में हम वर्गमूल बनाएँगे, इसका वर्गमूल निकालेंगे। जैसे हम आप यहाँ पे देख रहे हैं कि उनचास सौ का हमने वर्गमूल निकाला सत्तर, छत्तीस सौ का वर्गमूल निकाला साठ, पच्चीस सौ का वर्गमूल हमने निकाला पचास, सोलह सौ का वर्गमूल निकाला चालीस और चार सौ का वर्गमूल हमने निकाला यहाँ पर जो बीस आया है। चौथे कॉलम में क्योंकि हमको वृत्त की त्रिज्या लिखनी है प्रति सेंटीमीटर के हिसाब से, यहाँ पर जब हम ये वृत्त चित्र बनाएँगे तो हम वर्गमूल के आधार पर देखते हैं कि वृत्त चित्र का पैमाना ज्ञात करने के लिए जब हम वृत्त के अर्धव्यास के आधार पर उसका क्षेत्रफल ज्ञात करेंगे तो यहाँ हम देखते हैं कि क्षेत्रफल किस मूल्य को प्रदर्शित करेगा और उसी के आधार पर हम एक सेंटीमीटर द्वारा प्रदर्शित मूल्य को ज्ञात कर लेंगे। वृत्त का जो क्षेत्रफल है वो क्योंकि पाई आर स्क्वायर के बराबर होता है, यहाँ पर पाई की जो वैल्यू होती है वो 3.1416 या फिर हम उसी को बाईस बटे सात भी लिखते हैं। इस चित्र में एक सेंटीमीटर की त्रिज्या वाले वृत्त का जो क्षेत्रफल है वो बाईस बटे सात गुणित एक का वर्ग सेंटीमीटर होगा, जो कि सोलह सौ रुपए को प्रदर्शित करता है। यानी कि हम ये कह सकते हैं कि एक वर्ग सेंटीमीटर बराबर पांच सौ नौ रुपए। यहाँ पर एक अनुमानता हम विभिन्न देशों की प्रति व्यक्ति आय के आधार पर वृत्त चित्र का निर्माण कर लेंगे। उनकी प्रति व्यक्ति आय जिस हिसाब से छोटे से बड़े क्रम में यहाँ पर दी गई है उसी आधार पर हम एक वृत्त का, साधारण वृत्त का निर्माण हम यहाँ पर करेंगे। अंतर्विभक्त वृत्त चित्र के अंतर्गत यहाँ पर क्योंकि हमने देखा कि वृत्त के केंद्र पर 360 अंश का कोण होता है, यानी कि संपूर्ण मूल्य को हम 360 अंश मानकर प्रत्येक मूल्य को उसी अनुपात में ज्ञात करते हैं।
इसके लिए ये जो टेबल हमको यहाँ दिखाई दे रहा है, यहाँ पर विभिन्न देशों के नाम दिए गए हैं और जनसंख्या अंकित की गई है। क्योंकि टोटल 360 डिग्री मानकर हमको इसको इन सभी देशों में जो हमको यहाँ पर जिनके नाम प्राप्त हैं उनमें वर्गीकृत करना है, तो इस टेबल को पहले हम चेंज करेंगे और चार कॉलम वाला एक टेबल हम बना लेंगे। सबसे पहले हम पहले कॉलम में देश का नाम लिख लेंगे यहाँ पर और साथ में उनकी जनसंख्या लाखों में दी गई है। यहाँ हम देख रहे हैं कि चीन के लिए 8236, भारत के लिए 7048, रूस के लिए 3320, अमेरिका के लिए दो हज़ार चार सौ बयासी, जर्मनी के लिए एक हज़ार दो सौ छियानवे, जापान के लिए बारह सौ छियानवे, इंग्लैंड के लिए 922, फ्रांस के लिए 838 और इटली के लिए 822 तथा अन्य देशों के लिए 15100 की जनसंख्या ली गई है, जो कि लाखों में है। इसके आधार पर जब हम तालिका का निर्माण करेंगे तो हम देखते हैं कि पहले कॉलम में हमने देश के नामों को लिख लिया है और दूसरे कॉलम में उन देशों की जनसंख्या को उनके सामने में लिख लिया है। क्योंकि हमने पहले भी देखा कि अंतर्विभक्त वृत्तचित्र जो होता है उसमें कुल 360 अंशों को उस देश की, जिस देश के बारे में हमको यहाँ पे जानकारी दी दी गई है उन देशों की जनसंख्या के अनुपात में विभाजित कर लिया जाता है। तो क्योंकि इस अनुपात के आधार पर हमको अंशों को विभाजित करना है, इसलिए हम प्रत्येक देश की जनसंख्या और कुल जनसंख्या का अनुपात निकाल लेंगे। तो सबसे पहले हम चीन के लिए जब हम अंशों का अनुपात निकालेंगे तो हम 8236 गुणित 360 बटे कुल जनसंख्या यानी कि इकतालीस हजार दो सौ साठ करेंगे तो बहत्तर अंश हमको यहाँ प्राप्त होगा। इसी प्रकार भारत के लिए अंशों की कैलकुलेशन करने के लिए सात हजार अड़तालीस गुणित तीन सौ साठ बटे इकचालीस हजार दो सौ साठ हम करेंगे तो हमको यहाँ पर बासठ डिग्री प्राप्त होगा। रूस के लिए तीन हजार दो सौ बीस गुणित तीन सौ साठ बटे इकचालीस हजार दो सौ साठ करेंगे तो 28 डिग्री हमको यहाँ प्राप्त होगा। इसी प्रकार आगे दिए गए सभी देशों की जनसंख्या को हम 360 से गुणा करके कुल जनसंख्या यानी कि इकचालीस हजार दो सौ साठ से भाग देते जाएँगे तो हमें आगे अमेरिका के लिए 22 डिग्री, जर्मनी के लिए 11 डिग्री, जापान के लिए 11 डिग्री, इंग्लैंड के लिए 9 डिग्री, फ्रांस के लिए 7 डिग्री, इटली के लिए 7 डिग्री और अन्य देशों के लिए 131 डिग्री प्राप्त हो जाएगी, जो कि कुल योग के आधार पर 360 डिग्री होगी।
अब क्योंकि चौथे कॉलम में हमको इसका संचयी अंश लिखना है तो जैसे कि पहले के प्रश्नों में भी हमने संचयी आवृत्ति को कैलकुलेट किया है, ठीक उसी तरह से हम अंशों को संचयी अंश में परिवर्तित कर लेंगे। जैसे कि बहत्तर डिग्री चीन के लिए अभी भी रहेगा। भारत के लिए बहत्तर डिग्री में हम आगे बासठ डिग्री जोड़ देंगे तो 134 डिग्री हो जाएगा। रूस के लिए हम 134 डिग्री में 28 डिग्री जोड़ देंगे तो एक सौ बासठ डिग्री हो जाएगा। इसी तरह से जैसे हम संचयी आवृत्ति की कैलकुलेशन करते हैं, वैसे ही आगे के देशों के अंश को जोड़ते जाएँगे तो कुल मिलाकर ये संचयी अंश हमको अंत में 360 डिग्री अन्य देशों का प्राप्त हो जाएगा। अब इस टेबल के आधार पर हम एक अंतर्विभक्त वृत्त चित्र जब बनाएँगे तो संचयी अंशों के अनुमान के आधार पर हम इस पूरे चित्र को चीन, भारत, रूस, America, Germany, Japan, England, France, Italy और अन्य देशों में उनके अनुपात के आधार पर विभक्त कर देंगे।
तो आपने देखा कि किस तरह से साधारण वृत्त चित्र और अंतर्विभक्त वृत्त चित्र का निर्माण किया जाता है। अब आइए हम द्विविमा चित्र के अंतर्गत इसके तीसरे प्रकार यानी कि आयत चित्रों की बात करें। आयत चित्र के बारे में अगर हम देखें तो यहाँ पर जब समंकों के दो गुणों को एक साथ प्रदर्शित किया जाता है तो वहाँ पर हमको आयत चित्र बनाने की जरूरत पड़ती है। दूसरी बात अगर हम आयत चित्र के बारे में बोलें तो ये भी कहीं ना कहीं आंकड़ों के द्वारा क्षेत्रफल की कैलकुलेशन करके और उसके आधार पर ही बनाए जाते हैं। क्षेत्रफल को कैलकुलेट करने के लिए यहाँ पर साधारण जो हम सूत्रों का प्रयोग करते हैं, आयात का क्षेत्रफल बराबर लंबाई गुणित चौड़ाई का ही प्रयोग हम यहाँ पर करते हैं। लेकिन ये जो आयात के अनुसार वृत्त आयात के अनुसार जो चित्र बनाए जाते हैं ये भी अपने आप में तीन भागों में बटे होते हैं। एक तो साधारण आयात चित्र और फिर अंतर्विभक्त आयात चित्र और प्रतिशत अंतर्विभक्त आयात चित्र। तो क्या है आयात चित्र और ये कब इन तीनों आधारों पर किस तरह से बनाए जाते हैं, आइए एक उदाहरण के द्वारा इसको और अच्छे से समझने का प्रयास करते हैं।
अंतर्विभक्त आयात चित्र के लिए हमें जो यहाँ पर टेबल प्राप्त है उसमें आ और ब दो इकाइयों के, दो उत्पाद इकाइयों के लिए बिक्री की मात्रा दी हुई है, कच्ची सामग्री का मूल्य दिया हुआ है, उत्पादन के अन्य व्यय दिए हुए हैं और लाभ दिया हुआ है। यहाँ हम देख रहे हैं कि आ का जो है उत्पादन 40 इकाई, वहाँ पर बिक्री की मात्रा जो है वो 40 इकाई है और ब में बिक्री की जो मात्रा है वो 20 इकाइयों की है। इसी तरह आ की का जो बिक्री मूल्य है वो दो रुपये प्रति इकाई है और ब का जो मूल्य है वो तीन रुपये प्रति इकाई है।
इस टेबल को क्योंकि हमको यहाँ पर अंतर्विभक्त आयात चित्र बनाना है तो पहले तो हम इसको जो इकाइयाँ दी हुई है उसमें प्रति इकाई के हिसाब से हमको इसको चेंज करना होगा, इसलिए हम एक अलग टेबल का निर्माण कर लेंगे। यहाँ पर हम तीन कॉलम वाला एक टेबल बनाएँगे और वो तीन कॉलम भी इन दोनों इकाइयों के हिसाब से दो दो कॉलम में बटे हुए होंगे। सबसे पहले हम पहले कॉलम में कच्ची सामग्री लिखेंगे। आ के लिए हम अलग पोर्शन लेते हैं और ब के लिए अलग पोर्शन है हमारा। आ जो है, आ की जो इकाइयाँ हैं उसके लिए कुल इकाई को हमने अलग कर दिया है और प्रति इकाई जो है उसे हमने अलग कर दिया है। बिल्कुल वैसे ही ब यूनिट के लिए भी हमने कुल इकाई और प्रति इकाई को अलग कर दिया है। यहाँ पर एक ये बात भी दर्शानी होगी कि आ जो है वहाँ पर 40 इकाइयों की बिक्री हुई है दो रुपए प्रति इकाई के हिसाब से और ब में 20 इकाइयों की बिक्री हुई है तीन रुपए प्रति इकाई के हिसाब से। कच्ची सामग्री की अगर हम बात करें तो जैसे कि पहले टेबल में यहाँ पर दिया हुआ है कि आ जो यूनिट है उसमें कच्ची सामग्री छब्बीस रुपए, उत्पादन के अन्य व्यय बत्तीस रुपए और लाभ बाईस रुपए, यानी कि कुल जो इसका होता है टोटल वो अस्सी रुपए है। अब अगर हम इसको प्रति इकाई में हमको व्यक्त करना है तो ये जो मूल्य कुल यहाँ पर दिया है ये 40 इकाइयों के लिए है और प्रति इकाई में अगर हमको इसको व्यक्त करना है तो 40 से हम इन सबको भाग देंगे। जैसे 26 को हम 40 से भाग देंगे तो दशमलव छह पाँच, बत्तीस को जब हम 40 से भाग देंगे तो दशमलव आठ शून्य, बाईस को जब हम 40 से भाग देंगे तो दशमलव पाँच पाँच हमको यहाँ प्राप्त होगा, यानी कि कुल मूल्य इसका दो रुपए आएगा। बिल्कुल वैसे ही ब इकाई के लिए हम देखते हैं कि ब इकाई की बिक्री की मात्रा अगर हम कुल मूल्य की बात करें तो ब इकाई के लिए बिक्री की मात्रा कच्ची सामग्री जो है वो चौबीस है, अन्य व्यय जो है वो इक्कीस है और लाभ जो है वो पंद्रह है। अब क्योंकि ये जो कुल व्यय है ये बीस इकाइयों के लिए है, अगर हमको इनकी प्रति इकाई ज्ञात करनी हो, इनका प्रति इकाई व्यय ज्ञात करना हो तो बीस से हम इन सभी को भाग देते जाएँगे। जैसे 24 को जब हम 20 से भाग देंगे तो एक दशमलव दो शून्य, इक्कीस को जब हम 20 से भाग देंगे तो एक दशमलव शून्य पाँच, पंद्रह को जब हम 20 से भाग देंगे तो दशमलव सात पाँच ये प्रति इकाई हमको लागत प्राप्त हो जाएगी, जो कि कुल मिलाकर तीन रुपए होगी। अब इस इस टेबल के आधार पर हम ग्राफ का निर्माण करेंगे। यहाँ पर हम देख रहे हैं कि ओ एक्स अक्ष पर हमने इकाइयों को अंकित किया हुआ है, जो कुल इकाइयां दोनों यूनिट ए और बी, आ और ब के द्वारा बनाई गई हैं और रेखा ओ वाई पर हमने प्रति इकाई मूल्य यहाँ पर लिया हुआ है।
इस ग्राफ के आधार पर पहले हम अ यूनिट की अगर बात करें तो हम देखते हैं कि अ यूनिट में कच्ची सामग्री जो है वो दशमलव छह पाँच रुपए प्रति इकाई और अन्य व्यय जो है वो दशमलव आठ शून्य रुपए प्रति इकाई और लाभ जो है वो दशमलव पाँच पाँच रुपए प्रति इकाई है। इस आधार पर हम इस तरह से एक ग्राफ का निर्माण कर लेंगे। संकेतों के आधार पर हम कच्ची सामग्री, अन्य व्यय और लाभ को अलग-अलग संकेत दे देंगे जिससे इनको पहचानना सरल हो जाएगा। इसी तरीके से हम ब की अगर बात करते हैं, ब इकाई की, तो हम देखते हैं कि कच्ची सामग्री पर जो प्रति इकाई व्यय है वो एक रुपया बीस पैसा है, अन्य व्यय जो है वो एक रुपया पांच पैसे है और लाभ जो है वो पचहत्तर पैसे का है, यानी कुल मिलाकर तीन रुपए का इस पर व्यय किया गया है। इसे हम इस तरह से ग्राफ द्वारा प्रेजेंट करेंगे और अलग-अलग संकेतों के आधार पर हम इनको अलग-अलग रूप से वर्गीकृत कर लेंगे। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि यहाँ पर हमें एक अंतर्विभक्त आयात चित्र प्राप्त हो जाता है। यहाँ पर हमने y अक्ष पर पैमाना एक सेंटीमीटर बराबर एक रुपए लिया है। प्रतिशत अंतर्विभक्त आयात चित्र में जैसे कि हमने जाना कि संपूर्ण मूल्य को 100 मानकर और फिर उसे जो भी जानकारी दी हुई है उसके अनुपात में हम उसको डिवाइड करके टेबल बनाते हैं और उसके आधार पर फिर हम ग्राफ का निर्माण करेंगे। जैसे यहाँ पर हमको जो टेबल प्राप्त है उस टेबल पे हम देख रहे हैं कि दो परिवार, परिवार आ और ब की आय प्रति माह दी हुई है, व्यय की मदें दी हुई हैं। इस टेबल के आधार पर पहले हम इन समंकों को प्रतिशत के रूप में परिवर्तित कर लेंगे। इसके लिए हम एक नए टेबल का निर्माण करेंगे जिसका प्रारूप इस तरह से होगा। इस टेबल में सबसे पहले हम व्यय की मदें लिखेंगे। यहाँ पर परिवार आ के लिए जो कॉलम बनाया जाएगा वहां हम स्पष्ट रूप से दर्शा देंगे कि जो 500 रुपए आय है वो उस परिवार की आय का पूरा का पूरा 100% है। इसी तरीके से परिवार ब में 800 रुपए की जो आय है वो पूरे परिवार की आय का 100% है। अब खाद्यान्न की जब हम इसमें प्रविष्टि करेंगे तो पुराने टेबल के अनुसार हम देख रहे हैं कि खाद्यान्न जो है वो 200 रुपए है, कपड़ा 100 रुपए, मकान किराया पर नब्बे रुपए, ईंधन बिजली पर तीस रुपए और अन्य व्यय अस्सी रुपए। इस प्रकार से कुल मिलाकर पाँच सौ रुपए यहाँ पर व्यय किया गया।
अब ये जब हम इनका प्रतिशत निकालेंगे तो हम देखेंगे कि इन खाद्यान्न, कपड़ों और मकान किराया, ईंधन और अन्य व्यय, ये इस परिवार की कुल आय यानी कि 500 के कितने कितने प्रतिशत हैं। तो खाद्यान्न जो 200 रुपए है वो कुल आय का कितना प्रतिशत है? तो इसके लिए हम 200 गुणित 100 बटे 500 करेंगे तो ये हमें 40 प्रतिशत प्राप्त होगा। उसी प्रकार कपड़ा पर जो सौ रुपया व्यय किया गया वो परिवार की कुल आय का कितना प्रतिशत है, ये निकालने के लिए हम 100 गुणित 100 बटे 500 करेंगे तो ये 20 प्रतिशत आएगा कुल आय का। ठीक इसी प्रकार हम मकान किराए के लिए 90 गुणित 100 बटे 500 करेंगे तो ये 18 प्रतिशत आएगा। ईंधन व बिजली के लिए हम 30 गुणित 100 बटे 500 करेंगे तो 6 प्रतिशत और अन्य व्यय जो हुए हैं वे 80 गुणित 100 बटे 500 हम करेंगे तो 16 प्रतिशत यानी कि कुल आय का 16 प्रतिशत जो है वो अन्य खर्च किया गया है। कम्युलेटिव परसेंटेज यानी कि संचयी प्रतिशत जब हम इसका निकालेंगे तो जैसे कि आपने पहले भी कई बार संचयी प्रतिशत या संचयी आवृत्तियों की कैलकुलेशन की है, ठीक उसी प्रकार हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे। जैसे खाद्यान्न पर जो है वो 40 ही है, फिर कपड़ा को जब हम इसमें जोड़ देंगे संचयी आवृत्ति में हम प्रति जो भी नेक्स्ट आते जाते हैं खर्च उनको हम जोड़ते जाते हैं तो 40 में हम 20 जोड़ देंगे तो यहाँ पर हमको कम्युलेटिव परसेंटेज जो है वो 60 मिल जाएगा। 60 में फिर हम मकान किराया जोड़ देंगे अठारह रुपए तो ये अठहत्तर रुपए हो जाएगा। अठहत्तर में हम ईंधन और बिजली व्यय जोड़ देंगे छह रुपए तो ये चौरासी रुपए हो जाएगा। और चौरासी में जब हम अन्य व्यय यानी कि 16 जोड़ देंगे तो ये 100 हो जाएगा, यानी कि कुल मिलाकर ये दर्शाता है कि कुल 100 प्रतिशत व्यय यहाँ पर किया जा चुका है। ठीक इसी प्रकार ब परिवार के लिए भी हम एक टेबल का निर्माण यहाँ पर कर लेंगे। यहाँ पर ब परिवार अपने खाद्यान्न में 250 रुपए, कपड़े पर 200 रुपए, मकान किराए पर 100 रुपए, ईंधन एवं बिजली पे 50 रुपए और अन्य व्यय 200 रुपए करता है, यानी कि कुल मिलाकर ये परिवार 800 रुपए व्यय करता है। अब इनके जो व्यय है अलग-अलग, ये इसके कुल आय के कितने प्रतिशत हैं, इसको निकालने के लिए हमने जैसे परिवार आ का कैलकुलेशन किया था, सेम वैसा ही कैलकुलेशन हम करेंगे यहाँ पर। यानी कि खाद्यान्न की अगर हम बात करें, उसका परसेंटेज निकालें तो 250 गुणित 100 बटे 800, तो ये प्रतिशत आएगा इकतीस दशमलव दो पांच।
कपड़ा का अगर हम प्रतिशत निकालें कुल व्यय का तो 200 गुणित 100 बटे 800 तो ये 25 प्रतिशत आ जाएगा। इसी प्रकार हम मकान किराया, ईंधन, बिजली और अन्य व्यय को का भी प्रतिशत निकालते जाएँगे, जो कि 12.5, 6.25 और 25 प्रतिशत ये निकल जाएँगे। कुल 100 प्रतिशत यहाँ पर व्यय किया जा चुका है। कम्युलेटिव परसेंटेज जब संचयी प्रतिशत हम निकालेंगे तो ठीक परिवार आ की तरह ही हम इसकी कैलकुलेशन करेंगे। जैसे पहला जो खाद्यान्न है उस पर इकतीस दशमलव दो पाँच ही रहेगा। साथ में जब हमने कपड़े पर पच्चीस रुपए व्यय कर दिया तो ये कुल मिलाकर पच्चीस प्रतिशत जब हमने व्यय कर दिया तो कुल मिलाकर छप्पन दशमलव दो पाँच प्रतिशत हो गया। फिर जब मकान किराया पर बारह दशमलव पाँच शून्य व्यय कर दिया गया तो ये अड़सठ दशमलव सात पाँच प्रतिशत हो गया। जब ईंधन एवं बिजली पर छह दशमलव दो पाँच रुपए व्यय कर दिया गया तो ये पचहत्तर प्रतिशत हो गया। और जब अन्य व्यय पच्चीस प्रतिशत और कर दिया गया तो कुल मिलाकर सौ प्रतिशत यहाँ पर जो उसकी आय थी वो खर्च यहाँ पर की जा चुकी है। अब इस टेबल के आधार पर हम बहुत आसानी से एक ग्राफ का निर्माण, आयात चित्र का निर्माण कर लेंगे। एक्स एक्सिस पर हमने परिवार आ और ब की जो प्रति माह आय है उसको अंकित किया है। वाई एक्सिस पर हमने प्रतिशत के आधार पर व्यय को अंकित किया है। हम यहाँ पर देखते हैं कि परिवार आ का जो व्यय है वो खाद्यान्न पर 40 प्रतिशत, कपड़े पर 20 प्रतिशत, मकान किराया पर 18 प्रतिशत, ईंधन एवं बिजली पर 6 प्रतिशत और अन्य जो व्यय किए गए हैं वो 16 प्रतिशत हैं। इस प्रकार जो कुल व्यय है वो 100 है। अब जब हम इस सारणी के आधार पर ग्राफ का निर्माण करेंगे तो क्योंकि ग्राफ का निर्माण प्रतिशत के आधार पर करना है और कुल 100 प्रतिशत व्यय का टेबल हमने यहाँ पर बना लिया है, तो कुल 100 प्रतिशत में से संकेतों के आधार पर इन प्रतिशतों को हम अलग करते जाएँगे और उनका अलग-अलग संकेत हम यहाँ पर देते जाएँगे। जैसे सबसे पहले खाद्यान्न की बात करें तो खाद्यान्न पर 40 प्रतिशत यानी सर्वाधिक व्यय किया गया है। इसी प्रकार कपड़े पर 20 प्रतिशत व्यय किया गया है कुल आय का, मकान किराया पर 18 प्रतिशत, ईंधन एवं बिजली पर 6 प्रतिशत और अन्य व्यय जो है वो 16 प्रतिशत किए गए हैं। वैसे ही परिवार ब के लिए हम हमने कुल व्यय 100 प्रतिशत में से किए हैं और प्रतिशत के आधार पर हम यहाँ पर आयात का विभाजन भी करेंगे। तो हम देखते हैं कि खाद्यान्न पर इकतीस दशमलव दो पाँच प्रतिशत, कपड़े पर 25 प्रतिशत, मकान एवं किराया पर बारह दशमलव पाँच प्रतिशत, ईंधन एवं बिजली पर छह दशमलव दो पाँच प्रतिशत और अन्य जो व्यय है वो 25 प्रतिशत किए गए हैं। इस प्रकार पूरे 100 प्रतिशत व्यय यहाँ पर किए जा चुके हैं।
यहाँ पर हमने खाद्यान्न, कपड़ा, मकान किराया, ईंधन व बिजली तथा अन्य व्ययों के लिए अलग-अलग संकेतों का प्रयोग करके इन्हें अलग-अलग दर्शाया है। पैमाना y पर, y अक्ष पर हमने एक सेंटीमीटर को 10 प्रतिशत के बराबर माना है। तो इस प्रकार हमारा प्रतिशत अंतर विभक्त आयात चित्र बनकर तैयार होता है।
तो द्विविमा चित्रों के अंतर्गत आपने देखा कि किस प्रकार वर्ग चित्र, वृत्त चित्र और आयात चित्रों का निर्माण किया जाता है। अब चित्रों के प्रकार के क्रम में हम अगला स्टेप यानी कि तीसरा जो इसका प्रकार है यानी कि त्रिविमा चित्र, इसके बारे में जानेंगे। त्रिविमा चित्र में जब आंकड़ों की जो राशियाँ प्रदर्शित की गई है उनकी संख्या बहुत अधिक है, जब बहुत ज्यादा होती है तो हम त्रिविमा चित्र का प्रयोग करते हैं। यहाँ पर क्या होता है कि सबसे पहले हम जो संबंधित आंकड़े हैं, हमको जो संकलित आंकड़े हैं, प्राप्त आंकड़े हैं, उनका हम घन मूल निकाल लेते हैं और वो जो घन मूल निकलते हैं उन, उनको घन का जो आयतन होता है उनको हम संख्याओं के अनुपात में बांट लेते हैं और इसी अनुपात के आधार पर हम आंकड़ों का निर्माण करते हैं। तो आइए इस पूरी प्रक्रिया को देखते हैं कि कई बार हम इसमें लघु गुणक और प्रति लघु गुणक का भी प्रयोग करते हैं। आइए एक उदाहरण के द्वारा देखते हैं कि किस प्रकार से त्रिविभाजित वृत्त, त्रिविभाजित चित्र का प्रयोग हम करते हैं।
त्रिविमा आयात चित्र के बारे में जैसे कि हमने जाना कि जब प्रदर्शित की जाने वाली राशियों में अंतर बहुत अधिक होता है तो ही हम इनका प्रयोग करते हैं और छोटा करने के लिए हम संख्याओं का घन मूल निकालते हैं और फिर उन्हीं घन मूलों के अनुपात के आधार पर भुजाओं का हम वहां पर यहाँ प्रदर्शन हम करते हैं। इस सारणी में हम देख रहे हैं कि व्यक्ति क, ख और ग की जो आय है वो रुपयों में दी गई है। क की आय एक हजार रुपए है, ख की आय आठ हजार रुपए और ग की आय सत्ताईस हजार रुपए है। सबसे पहले हम इस टेबल को परिवर्तित कर लेंगे क्योंकि हमको यहाँ पर घन मूल और घन की एक भुजा भी निकालना है ग्राफ बनाने से पहले। व्यक्ति क की अगर हम बात करें तो उसकी आय एक हजार है। अगर हम इसका घन मूल निकालते हैं एक हजार का तो दस हमको मिलता है। ख जो व्यक्ति है उसकी आय आठ हजार है, इसका घन मूल जब हम निकालेंगे तो बीस प्राप्त होता है। ग व्यक्ति की आय सत्ताईस हजार है, जब हम इसका घनमूल निकालेंगे तो तीस हमको मिलेगा। अब क्योंकि स्पष्ट कर दिया गया है कि घन मूलों के अनुपात में ही घनों की भुजाएं रखी जाएंगी, तो अगर हम घन मूल का अनुपात निकालते हैं तो 10 अनुपात 20 अनुपात 30 या हम कह सकते हैं 1 अनुपात 2 अनुपात 3 हमको मिला है। तो इसी आधार पर हम घन की भुजा रखेंगे एक सेंटीमीटर क के लिए, ख के लिए दो सेंटीमीटर और ग के लिए तीन सेंटीमीटर। और इन्हीं भुजाओं के आधार पर हम क के लिए ख के लिए और ग के लिए अलग-अलग घन के आधार पर हम इनका त्रिविमा चित्र निर्माण हम इसका कर लेंगे।
तो आपने देखा कि किस तरह त्रिविमीय चित्र बनाए जाते हैं। अब हम जो चित्रों का प्रकार है उसके चौथे प्रकार यानी कि चित्रलेख या पिक्टोग्राफ के बारे में जानेंगे। पिक्टोग्राफ चित्र बहुत इंटरेस्टिंग होते हैं। जब हम ग्राफ बनाते हैं तो संपूर्ण जो हमारे आंकड़े होते हैं उनकी हम प्रकृति को देखते हैं कि किस तरह के वो आंकड़े हैं। कई बार जब वो आंकड़े जनसंख्या से संबंधित होते हैं तो आप देखते होंगे कि हम मनुष्यों के जो चित्र होते हैं उस तरह से प्रदर्शन उनका करते हैं करते हैं। पशुओं से संबंधित आंकड़े होते हैं तो हम कुछ अलग उनका प्रदर्शन करते हैं। कृषि उपज से संबंधित आंकड़े होते हैं तो आ, हम प्रयास करते हैं पिक्टोग्राफिकल प्रेजेंटेशन जब करते हैं कि जो आंकड़ों की प्रकृति है, जिस तरह के वो आंकड़े हैं, वैसा पिक्चर हम वहां पर प्रेजेंट कर सकें। अब इसके अंतिम प्रकार, चित्रों के अंतिम प्रकार यानी कि मानचित्र का जब हम प्रयोग करते हैं, मानचित्र के अंतर्गत अभी जब हमने प्राइमरी कक्षाओं में भी पढ़ा होगा कि जिन विषय पर या जिस सब्जेक्ट पर हम किसी किसी का डायग्राम बना रहे हैं तो उसका एक संकेतिक या सांकेतिक प्रदर्शन हम वहाँ पर करते हैं। जैसे उदाहरण के तौर पर हम यहाँ पे देख रहे हैं कि वर्षा से संबंधित कुछ आंकड़े हैं तो हम कुछ वर्षा के इस प्रकार से चित्र वहाँ पर प्रदर्शित कर देते हैं। कृषि उपज से संबंधित आंकड़ों के लिए हम कुछ अलग संकेत दे देते हैं, या मानसून से संबंधित कोई जानकारी देनी है, खनिजों से संबंधित कोई जानकारी देनी है तो अलग तरह तरीके से हम मानचित्र में उसको प्रेजेंट करते हैं। तो कुल मिलाकर ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन जो है, ग्राफ के द्वारा जो प्रस्तुतिकरण है उसका एक मुख्य उद्देश्य यही रहता है कि सांख्यिकी के अंतर्गत अनुसंधान की जो संपूर्ण प्रक्रिया है उसको इंटरेस्टिंग बनाना, उसको रोचक बनाना, साथ ही साथ ऐसा बना देना कि कोई भी व्यक्ति जब उन चित्रों को समझे तो देखे तो उसके बारे में वो बहुत आसानी से सारी जानकारी हासिल कर पाए और काफ़ी लंबे समय तक वो सारे जो उसके गुण हैं, उसके अंदर जो चीज़ें निकल कर आनी है, जो उसका उद्देश्य है, वो सभी लोगों को बहुत अच्छे से समझ में आ सके।